हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki Saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं प्रेग्नेंट कैसे होते हैं, महिला प्रेग्नेंट कब और कैसे होती है, इसके पूरे प्रोसेस के बारे में। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि महिलाएं प्रेग्नेंट कैसे होती हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि आपके वजाइनल एरिया में कौन सी ऐसी एक्टिविटी चल रही है, कब अंडे आते हैं, कब अंडे और स्पर्म बच्चे को बनाते हैं, कौन सी ऐसी तारीख होती है जब आपका एग फर्टिलाइज होने के चांस ज़्यादा होते हैं। शायद इसके बारे में आम लड़कियां या महिलाएं नहीं जानती होगी, लेकिन जो बायोलॉजी के स्टूडेंट होंगे उन्हें ज़रूर इस बारे में जानकारी होगी। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को sperm and egg fertilization process के बारे में डिटेल में बताऊंगी। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूज़फुल लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर अगर आप पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को भी बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि गर्भ धारण करने का सही समय है वो क्या है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि प्रेग्नेंट होने का सही समय कौन सा होता है जब आप जल्दी प्रेग्नेंट हो सकती हैं या जल्दी माँ बन सकती हैं। तो यदि आप जल्दी प्रेग्नेंट होना चाहते हैं या जल्दी माँ बनना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले यह देखना होगा कि आपकी पीरियड डेट क्या है, पीरियड कब आता है और पीरियड कब जाता है। जब आप इसके बारे में सही से जान लेंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि जिस तारीख को आपका पीरियड आने वाला होता है उसके ठीक चौदह दिन पहले यदि आप अपने पार्टनर के साथ में संबंध बनाते हैं तो आपकी प्रेग्नेंट होने की सबसे ज़्यादा संभावना रहती है। आप अपनी पीरियड आने की डेट से चौदह दिन पहले यानी तेरहवां, चौदहवां और पंद्रहवां दिन, जिसमें चौदहवां दिन है वो जल्दी प्रेग्नेंट होने के लिए सबसे अच्छा होता है। यदि आप किसी भी दिन दसवें दिन, बीसवें दिन या पच्चीसवें दिन या फिर अन्य किसी दिन संबंध बनाते हैं और सोचते हैं कि प्रेग्नेंट हो जाएगी तो इसकी संभावना बहुत कम होती है। ज़्यादातर लोग इसमें असफल ही होते हैं। जब लड़कियां पैदा होती हैं तो उनके पास करीब दस से बीस लाख तक अंडे होते हैं और जैसे ही वह बड़ी होती जाती है उनके अंडे भी कम होते जाते हैं। जब लड़की को पहली बार पीरियड्स होते हैं तो उस समय अंडों की गिनती लगभग छः लाख होती है। जब लड़की या महिला का मासिक चक्र चल रहा होता है तो किसी एक अंडाशय में तीन से तीस अंडे परिपक्व होने शुरू हो जाते हैं। उसके साथ ही महिला का हर महीने ओवुलेशन होता है। जब एक अंडा बनता है तो उसको फैलोपियन ट्यूब में खींच लिया जाता है। ओवुलेशन की प्रक्रिया पीरियड्स आने से पहले होती है, लगभग बारह से तेरह दिन पहले। तो चलिए विस्तार से वजाइना मॉडल इमेज के थ्रू मैं आप लोगों को ये समझाती हूँ। आप पिक्चर में देख पा रहे हैं यह एक वजाइना मॉडल है। सबसे पहले इसके पार्ट्स के बारे में समझ लेते हैं। जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे हैं इसके दोनों तरफ ओवरीज होती हैं जिसे हम अंडकोश भी कहते हैं। यहाँ महिलाओं के अंडे स्टोर होते हैं। इसके ऊपर दोनों तरफ फैलोपियन ट्यूब होती है। यहाँ आपको ध्यान से समझना है, प्रत्येक महीने बारी बारी से एक ओवरी से एक अंडा रिलीज होता है।
यदि एक महीने एक अंडा आपकी राइट ओवरी से निकला है तो अगले महीने एक अंडा आपकी लेफ्ट ओवरी से निकलेगा। एक महीने में केवल एक ही अंडा निकलता है। मान लीजिए किसी महीने आपकी एक ओवरी से एक एग निकला है तो वह आपके फैलोपियन ट्यूब में जाता है। यह प्रक्रिया आपके पीरियड के चौदह दिन पहले होती है, इसीलिए यह बेस्ट टाइम होता है किसी भी औरत या लड़की के प्रेग्नेंट होने का। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो अंडा ओवरी से निकलता है वह फैलोपियन ट्यूब में बारह से चौबीस घंटे तक जीवित रहता है। इसके बाद वह रैप्चर हो जाता है यानी टूट जाता है। हालांकि जो स्पर्म होता है वह आपकी विजाइना में एक बार एंटर होने के बाद में चार से पाँच दिन तक जिंदा रह सकते हैं। तो यदि चौदहवें दिन आपके पार्टनर के साथ में शारीरिक संबंध बनाते हैं तो आपके पार्टनर का स्पर्म है वो अंडे से जाकर मिल जाता है। आपको जानकर यह हैरानी होगी कि लाखों स्पर्म होते हैं जिसमें आपस में फाइट व रेस होती है अंडे तक पहुंचने की, लेकिन अंत में एक स्पर्म ही अंडे तक पहुंच पाता है। जब अंडे के पास स्पर्म पहुंच जाता है तो वह अपने आप में एक जायगोट बना लेता है और वह जायगोट बन जाता है तो समझ लीजिए कि आप प्रेग्नेंट हो गई हैं। जब एग जायगोट बन जाता है तो वह धीरे धीरे फैलोपियन ट्यूब में यूट्रस में आ जाता है और इसके बाद आपकी गर्भाशय का मुंह बंद हो जाता है और धीरे धीरे बच्चा बनना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से एक महिला गर्भ धारण कर लेती है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।